दोस्तों आपको बता दे कि बॉलीवूट की एक्ट्रिस काटरीना कैफ ने रणवीर कपूर और अपने संग हुए ब्रेकप पर काफी बड़ा खुला सक्किया है काटरीना कैफ ने कहीं न कहीं दिल तोड़ने वाली बात कह दी काटरीना कैफ ने बताया कि कैसे उन्होंने अपने तूटे दिल के बिखरे हुए टुकडे को दो बार इकठा किया है पहरी बार सल्मान खान के साथ और दूसरी बार रणवीर कपूर के साथ काटरीना कैफ और रणवीर कपूर को अलग हुए दो साल हो चुके हैं और उन्होंने अब तक अपने breakup के बारे में बात नहीं की थी काइटरीना कैफ की निजी जिंदगी के बारे में सभी जानते हैं सलमान खान और रनवीर कपूर के साथ उनके romantic रिष्टे अभी भी खबर में हैं हम सब यह च्छिपा नहीं सकते हैं कि उन्होंने अपने टूटे हुए दिल के विक्रे हुए टुकड़े को दो बार इकठा किया है। खबर के मदाविक काटरीन कैफ ने अपने दिल का हाल बताया है जहां उन्होंने अपने काम व्यक्तिकत जीवन की बारे में बात की है। मैं कहूंगी कि मेरा जीवन 80% काम और 20 व्यक्तिगत पर केंद्रित है लेकिन हमारे नियंतरण के बारे में नहीं जाते हैं अब बहुत काम हो रहा है मैं इसे एक अच्छी चीज के रूप में लेता हूँ जब मेरा निच्जी जीवन खत्म हो गया तो यह मेरे नियंतरण में नहीं था कैटरेना कैफ आके कहती हैं या जानना मुश्किल है कि वास्तों में चीजे क्यों हूई लेकिन मेरा इस पर एक अलग विचार है ठीक है यह ब्रेक अप बेकार है या भयानक है या दुनिया की सबसे बुरी चीज है मेरा जीवन मानुक खत्म हो गया था इस पर बैटकर सिर्फ दो मिनट के लिए भी विश्वास करना संबों नहीं है लेकिन अगर आप वास्तों में अपने भगवान अपने ब्रह्मान पर विश्वास करती हैं तो आप बहुत अच्छा महसूस करेंगी मुझे या कहना चाहिए क्योंकि कुछ यूवा लड़किया हैं जो सायद मुझे सुन रही हैं उन्हें कुछ ऐसा मिल सकता है कि जो उनकी मदद करें या एक वेक्त को देख सकती हैं और सोच सकती हैं कि वो एक वर्स में संगर्स नहीं कर रही हैं जैसे मैं कर रही हूँ आप जानते हैं कि हर कोई संगर्स करता है सबसे महत्पूर बात सीखना है हम सभी अपने डर और असुरक्षा के वावजूत काम करने और हांसिल करने की कोसित कर रहे हैं आप एक दिन में नहीं उड़ते हैं और पता चलता है कि यह सब हो गया, आपको इसके आगे बढ़ना होगा। जग्ज आचूस की सूटिंग की दोरान कैटरीना कैफ और रणवीर कपूर का ब्रेक अप हो गया था, जिसकी वज़े अभी तक अग्यात है, फिलार रणवीर कपूर आलियवट को डेट कर रहे हैं, कैटरीना अगली बार रोहिस सेटी की फिल्म सूरी बनसी में नजर अग्याज आलिय।